स्टूडेंट्स आ चुके हैं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आपके लिए, जो कि है कि है Australia visa रिलेटेड। और बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स की क्वेरी थी कि सर हमारा ऑफ़र लेटर इतने टाइम हो गया अप्लाई करो, ऑफ़र लेटर नहीं आया, जीटीई नहीं क्लियर हो रही और हमारे डॉक्यूमेंट बार बार वेरीफाई कर रहे हैं, तो क्या है, कितना टाइम लगेगा, कैसे चल रहा है। देखो हमारे स्टूडेंट्स ने आ, देखो हमारे स्टूडेंट्स की भी हमने फ़ाइल लगाई हुई है, तो मैं उसकी सारी डिटेल्स आपको शेयर करता रहूँगा आगे जो भी मैं वीडियो डालूँगा अभी क्या चल रहा है हमारा, कैसे चल रहा है, कौन सा स्टूडेंट्स का visa आया है, क्या चल रहा है, उनका कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं। तो अभी के लिए बता दूँ मैं आपको, ऑफ़र लेटर अप्लाई किए हुए हमें भी बीस बीस पच्चीस दिन हो गए, अभी तक ऑफ़र लेटर नहीं आया है। ऑफ़र लेटर आने के ना आने के एक दो रीज़न हो सकते हैं, क्योंकि देखो यूनिवर्सिटी की सीटें वैसे तो देखो फुल हो चुकी हैं, बहुत कम यूनिवर्सिटीज़ हैं जो <clears throat> रह रही होंगी खाली और वो आपको दे देंगे ऑफ़र लेटर, बस थोड़ा टाइम पेशेंस रखिए, आपका पक्का आएगा ऑफ़र लेटर। और कॉलेजेस वगैरह तो अभी पड़े हैं जिनमें हम ऑफ़र लेटर अप्लाई कर सकते हैं, बट वही है कि पहले हम प्रायोरिटी यूनिवर्सिटी को देते हैं, तो इसलिए यूनिवर्सिटी में टाइम लग रहा है और इसलिए थोड़ा ऑफ़र लेटर आने में टाइम लग रहा है। तो आप पेशेंस रखिए पहली बात तो, और डॉक्यूमेंट अपने जो भी ओरिजिनल एकेडमिक्स हैं वो अच्छे से, कोई फेक डॉक्यूमेंट्स ना यूज़ करें ता जो ताकि आगे आने में कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए तो। और मेन रीज़न इसका ये है कि 92 टू 95 परसेंट सीट्स फुल हो चुकी हैं, deadline फुल हो चुकी हैं या यूनिवर्सिटीज़ वगैरह की, किसी की भी लगा लो, कॉलेज की भी, तो इसलिए वो अब क्योंकि उन्होंने अपना जो भी डिसीज़न है वो देना है, तो वो उन पे पेंडिंग है वो, तो ऑफ़र लेटर हम अप्लाई करेंगे क्योंकि सीट्स पहले ही फुल हैं, तो इसलिए टाइम लग रहा है। अब वो पहले उनको निकालेंगे फिर आपको ऑफ़र लेटर वगैरह प्रोवाइड कराएंगे। अब दूसरा क्वेश्चन था कि सर हमारी जीटी क्लियर नहीं हो रही है, जीटी में एक महीना डेढ़ महीना लग रहा है। देखो पहले तो मैं बता दूं, जीटी क्लियर नहीं हो रही है तो आपका इतना टाइम लग रहा है एक डेढ़ महीना, तो उससे आपका कहीं ना कहीं आपका ही फ़ायदा है, क्योंकि जीटी अगर आपकी क्लियर क्लियर होगी एक डेढ़ महीने बाद तो आपकी एम्बेसी में फाइल जाते ही आपका हंड्रेड परसेंट मतलब visa आ जाएगा। क्योंकि अगर वो जीटी में टाइम लगा रहे हैं, ऑफ़र लेटर में आपका टाइम लगा रहा है, तो पहले ही डॉक्यूमेंट आपके चेक हो रहे हैं, तो एम्बेसी इतना टाइम नहीं लेगी, एम्बेसी आपको डायरेक्ट डिसीजन बता देगी। अब जीटी क्लियर क्यों नहीं हो रही है? जीटी क्लियर इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि वो वेरीफाई कर रहे हैं सबसे पहले एकेडमिक्स हो गए आपके, टेंथ प्लस टू हो गए, आपकी आईटीआर होगी, स्पॉन्सर जो फादर कर रहे हैं, आपके बैंक बैलेंस, वो सब सब चीज़ें चेक कर रहे हैं, ठीक है जी, इसलिए जीटी का टाइम लग रहा है। और अगर आपका टाइम लग रहा है तो मैं कहीं ना कहीं मैं सोचता हूँ कि बेनिफिट ही है, क्योंकि हमारे स्टूडेंट का भी ऐसे ही हो रहा है। मैं आपको आगे चलकर उनका भी बताऊंगा क्या रहा है, हमने फाइल लगा रखी है जिन स्टूडेंट्स की। तो एक और कारण हो सकता है इसका जीटी का, क्योंकि वो एक एस फिफ्टी सिक्स रिक्वेस्ट आती है, एजेंट के पास आती है, वो एजेंट को पता होता है, एजेंट बताता नहीं कई बार, जो हमारे हमको बताता नहीं कि जिन्होंने हमारी फाइल लगा रखी है एजेंट वो हमें बताता नहीं, क्योंकि इसमें क्या होता है एस फिफ्टी सिक्स में अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट पेंडिंग रहेगा तो वो अब वो कहते हैं कि हमारे पास डॉक्यूमेंट भेजो, तो हम डॉक्यूमेंट भेजते हैं। फॉर एग्जांपल आज हमने डॉक्यूमेंट भेजा उनको, तो वो ट्वेंटी से और ट्वेंटी टू डेज़ के बाद उस चीज़ को चेक करेंगे। फिर अगर कोई डॉक्यूमेंट पेंडिंग रहता है तो फिर वो भेजते हैं, तो इसलिए थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है। एजेंट हम हमको ये बात बताता नहीं है, एजेंट अपने आप से करता रहता है सब काम। और कई स्टूडेंट ये पूछते हैं कि सर जो एस फिफ्टी सिक्स है इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, इससे कोई फाइल पर फ़र्क तो नहीं पड़ता अगर वो डॉक्यूमेंट बार बार मांगते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उनका काम है डॉक्यूमेंट पूरे करना, मांगना, तो हमारा प्रोवाइड कराना डॉक्यूमेंट सारे हमारा ये काम है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और मेनली अब july intake वैसे ही फुल हो चुका है, तो स्टूडेंट्स जो भी आप अप्लाई करोगे तो नवंबर इनटेक, सितंबर इनटेक इनके लिए अप्लाई करना, क्योंकि july intake तो वैसे ही फुल हो गया है और जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किया वो बहुत ज़्यादा लेट हो चुके हैं। आपको कॉलेज में ही अब ऑफ़र लेटर अप्लाई होगा आपका, अगर आपका visa आया तो एक दो यूनिवर्सिटी का होगा आपका, अगर रहा हुआ कुछ भी खाली हुई कोई सीट कोई मिल जाती है तो आपकी किस्मत अच्छी होगी। तो मेन तो यही थी ऑफ़र लेटर और जीटी के लिए बहुत ज़्यादा स्टूडेंट क्वेरी कर रहे थे। तो आ, अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो और इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आगे आप जानना चाहते हैं कि हमारे स्टूडेंट जिन्होंने फाइल लगा रखी है उनका क्या रहा है, उनके कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। न्यू हैं जो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो ओल्ड हैं वो भी चैनल को लाइक शेयर कमेंट कर दें और वीडियो को शेयर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि सबको नॉलेज मिल सके इसके बारे में, क्योंकि ऐसे ऐसे टाइम लग रहा है। अगर आपका भी अभी तक ऑफ़र लेटर नहीं आया है तो पेशेंस रखिए, ऑफ़र लेटर आ जाएगा, बिल्कुल घबराने वाली कोई बात नहीं है, आपका visa भी आ जाएगा। और हाँ, अगर आपका ऑफ़र लेटर आ गया है और ऑफ़र लेटर आ गया आपका, जीटी आ क्लियर हो गया आपकी और सीईओ आ गई आपकी, तो आपका हंड्रेड परसेंट visa है। ये मैं लिख के देता हूँ, हंड्रेड परसेंट visa है, क्योंकि वो फिर एम्बेसी ज़्यादा चेक नहीं करती, क्योंकि डॉक्यूमेंट आपके पहले ही बहुत ज़्यादा चेक हो चुके हैं। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, till then bye bye, take care.